हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में 2022 की बोर्ड परीक्षा में पूछे गए Poetry के stanzas पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दिए गए हैं। स्टूडेंट्स, इसमें जो stanzas आए हुए हैं उनमें केवल दो पोएम्स से ही स्टेंजा आए हैं। एक है आंट जेनिफर्स टाइगर्स और दूसरा ए थिंग ऑफ ब्यूटी। एक poem an elementary school classroom in a slum, इससे भी दो stanzas आए हुए थे, परंतु ये पोएम अब आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए उस, अ, पोएम के stanzas को मैंने इसमें नहीं लिया है। चलिए पहले हम stanzas को पढ़ते हैं। पहले सेट में आंट जेनिफर्स टाइगर्स का जो स्टेंजा है, चलिए उसको हम पढ़ते हैं। टेक्स्ट है Aunt Jennifer's tigers prance across a screen. Screen क्या है? ये एक टेपेस्ट्री है, एक कपड़ा है, जिस कपड़े पर आंट जेनिफर ने अपने टाइगर्स को निट किया है और उन टाइगर्स को प्रेंस करते हुए यानी, अ, जंप करते हुए, आगे की ओर दौड़ते हुए, बहुत ही तेजी से दौड़ते हुए दिखाया गया है, जिस तरह से कि वो पूरी तरह से स्वतंत्रता पूर्वक आगे बढ़ना चाहते हो। दूसरी पंक्ति में ब्राइट टोपाज, उनका कलर पुखराज, चमकीले पुखराज के जैसा है। Denizens of a world of green, world of green means क्या होता है? डेंस ग्रीन फॉरेस्ट्स। और डेनिजेंस मीन्स क्या होता है? इनहेबिटेंट्स, निवासी। वो घने हरे जंगलों में रहते हैं, घने हरे जंगलों के निवासी हैं। They do not fear the man beneath the tree, पेड़ के नीचे खड़े हुए लोगों से वो नहीं डरते हैं। दे पेस, पेस माने आगे बढ़ना, चलना, जंप करना। They pace in sleek, sleek means क्या होता है? बहुत ही, अ, हष्ट-पुष्ट, मोटे तगड़े। Chivalry means very bravely, certain निश्चितता। वे जब आगे बढ़ते हैं तो बहुत ही तेजी से, बहादुरी पूर्वक और एक निश्चित गति से वो आगे बढ़ते हैं। चलिए इसके क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन पोएम का नाम पूछा है और उसका, अ, पोइट का नाम पूछा है। तो the above extract has been taken from the poem Aunt Jennifer's Tigers. The poet of this poem is Adrienne Rich. दूसरा क्वेश्चन है give the central idea of the extract in about 25 words, यानी मेन मेन चीजें लिखनी है। तो इसकी जो मुख्य बात है वो यही है, Aunt Jennifer's tigers knitted on the tapestry are symbols of strength and fearlessness, fearlessness.
जब यानी जो टाइगर्स जिनको आंट जेनिफर ने उस टेपेस्ट्री पर निट किया है वो शक्ति और निडरता के प्रतीक हैं, जबकि while she, she means Aunt Jennifer, is meek, डरपोक है, and terrified in her married life, और अपने, अ, वैवाहिक जीवन में बहुत ही भयभीत है। The tigers are inhabitants of green forests where they live freely. जो टाइगर्स हैं ये ग्रीन फॉरेस्ट्स के इनहेबिटेंट्स हैं, वहाँ पर के रहने वाले हैं जहाँ पर वो स्वतंत्रता पूर्वक रहते हैं। While she is bounded in her husband's house, जबकि उसे अपने पति के घर में बाउंड कर दिया गया है। In the form of tigers, tigers के रूप में she presents her desire to be free from the marriage shackles. वो भी इन टाइगर्स की तरह से, अ, फ्री रहना चाहती है। जो उसके मैरिज साइकिल्स हैं, अ, शादी के जो बंधन हैं, उन बंधनों से वो पूरी तरह से मुक्त होना चाहती है। वो भी उस डर को अपने अंदर से बाहर निकालना चाहती है। और इसमें, अ, तीसरा जो है उसमें राइमिंग वर्ड्स पूछे गए हैं, राइमिंग वर्ड्स मैंने दिए हैं। इसके सेट फिफ्थ में भी कुछ क्वेश्चंस आए हैं इसके। How does Aunt Jennifer's tigers behave? Aunt Jennifer के टाइगर्स किस तरह का बिहेव करते हैं? Aunt Jennifer's tigers move gallantly and fearlessly with full confidence, यानी बहादुरी पूर्वक और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ वो आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, why do the tigers not fear the man beneath the tree? पेड़ के नीचे खड़े हुए लोगों से ये टाइगर्स क्यों नहीं डरते हैं? क्योंकि ये टाइगर बोल्ड हैं और फियरलेस हैं, यानी बहादुर हैं और निडर हैं। How do the tigers pace? Tiger किस तरह से आगे बढ़ते हैं? The tigers pace to and fro या ahead. The tigers pace ahead with grace, elegance and confidence. Next question है, ये तीन क्वेश्चन सेट फिफ्थ में आए हैं और कुछ मैंने अपनी तरफ से भी क्वेश्चंस दिए हैं। Who are the tigers described in the extract? Extract में जो टाइगर्स, अ, दिए, दिए गए हैं उनको किस तरह से डिस्क्राइब किया गया है? The tigers are described as bright topaz in colour, उनको ब्राइट टोपाज कलर में उनको दर्शाया गया है। They are bold and fearless और they live in dense green forest. Way bold और फियरलेस हैं और वो, अ, घने हरे जंगल में रहते हैं। How are the tigers different from their creator?
इन टाइगर्स की क्रिएटर कौन है? आंट जेनिफर। ये टाइगर्स आंट जेनिफर से अलग क्यों हैं, भिन्न क्यों हैं? The tigers are bold and fearless, tigers bold और फियरलेस हैं, जबकि their creator is meek and fearful, वो पूरी तरह से डरी हुई है। और इसमें, अ, फिगर ऑफ स्पीच देना है, ब्राइट टोपाज जो है ये, अ, कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है? मेटाफर। चलिए अगला तीसरे सेट में इजी में आया है ए थिंग ऑफ ब्यूटी। ये थिंग ऑफ ब्यूटी पोएम से लिया गया है। ये a thing of beauty is joy for ever. कवि ने बताया है कि सुंदर वस्तु हमेशा प्रसन्नता देने वाली होती है। इट्स लवलीनेस इंक्रीजेस, और इसकी जो सुंदरता है वो हमेशा बढ़ती रहती है, कम नहीं होती है। पास इनटू नथिंगनेस, यानी ये कभी भी नष्ट नहीं होती है। जो, अ, ए थिंग ऑफ ब्यूटी है वो कभी भी नष्ट नहीं होती है। But will keep a bower quiet for us. Bower quiet, bower क्या होता है? अ, हरे भरे जो पे-, पेड़ों के बीच के जो झुरमुट होते हैं उनको हम बोर कहते हैं। एक शांत बोर हमें देता है। और ये जो बोवर हैं ये हमें क्या देते हैं? ए स्लीप, एक ऐसी नींद देते हैं फुल ऑफ स्वीट ड्रीम्स, जो सपनों से भरी होती है। हेल्थ, एक अच्छा स्वास्थ्य देते हैं। एंड क्विट, क्वाइट ब्रीदिंग, और बहुत ही अच्छी सांस देते हैं, यानी हवा, बहुत ही, अ, खुशबूदार हवा ये, अ, बोवर हमें देते हैं। What does the poet feel about a thing of beauty? A thing of beauty के बारे में कवि क्या फील करता है? The poet thinks that a thing of beauty is source of joy and happiness. It gives us everlasting inspiration and delight. Its beauty never decreases. अगला, what does the poet mean when he says it will never pass into nothingness? ये कभी भी नष्ट नहीं होगी। The poet means that beautiful things never lose their attraction, they can never be forgotten. यानी हम इसको ये भी कह सकते हैं कि ये इमोर्टल हैं, ये कभी भी नष्ट नहीं होती हैं, ये हमेशा बनी रहती हैं। Point out the figure of speech in the statement. इस स्टेटमेंट में हमें फिगर ऑफ स्पीच देनी है। A thing of beauty is a joy for ever. तो इसमें मेटाफर का प्रयोग किया गया है, क्योंकि ए थिंग ऑफ ब्यूटी को, अ, एक प्रसन्नता देने वाली वस्तु के रूप में दर्शाया गया है। प्र-, प्राकृतिक जो चीजें हैं वो हमें हमेशा प्रसन्नता देती हैं और ये कभी भी इनकी जो सुंदरता है वो कभी भी नष्ट नहीं होती है और सुंदर वस्तु हमेशा हमें खुशी देती है। अगला सेट 6 में है, how does a thing of beauty make a lasting impression. Thing of beauty एक लास्टिंग इंप्रेशन यानी अनंत प्रभाव कैसे डालती हैं। A thing of beauty Makes a lasting impression by spreading its loveliness that always increases. ये अपनी उस सुंदरता को फैलाकर हमारे ऊपर एक प्रभाव डालती हैं और ये सुंदरता जो कभी भी नष्ट नहीं होती है, ये हमेशा बढ़ती ही रहती है। How does the loveliness of beauty increase? Beauty, loveliness of beauty किस तरह से इंक्रीज होती है? A thing of beauty is natural, यानी जो सुंदरता की वस्तु होती है वो नेचुरल होती है, ये नेचर में ही पाई जाती है। It is in the form of nature, ये नेचर के फॉर्म में होती है, रूप में होती है। Nature never loses its beauty, प्रकृति कभी भी अपनी सुंदरता को नहीं खोती है। Its loveliness increases with the passage of time, और जैसे जैसे समय व्यतीत होता है वैसे वैसे प्राकृतिक सुंदर और अधिक बढ़ता जाता है। What does the poet mean by but will keep a bower quiet for us? इसका मतलब पूछा है कि but will keep a bower quiet for us, इसका मतलब क्या हुआ? A thing of beauty will give us peace, जो सुंदर वस्तु है वो हमें ऐसी शांति देगी as a quiet shady place gives, जिस तरह से एक, एक, अ, छायादार जगह, शांत छायादार जगह हमें देती है और वहां पर वो जगह हमें एक ऐसी नींद देगी जो मधुर स्वप्नों से भरी होगी, मधुर स्वप्नों से भरी हुई हमें नींद देगी। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में Poetry के 2022 के सेट में जो stanzas आए हैं, उनके क्वेश्चंस आए हैं, वो मैंने इसमें आपको सामने रखे हैं। आप इसको स्टडी कीजिए और इसका पूरी तरह से इसको तैयार कीजिए।